Stock latest news update session में आपको स्वागत करता हूँ। आज से बाईस सितंबर और इस वीडियो में हम बात करेंगे आज के दिन स्टॉक की पूरा ये लेटेस्ट न्यूज़ के बारे में। सो पहला जो स्टॉक न्यूज़ यहाँ पर हमें मिल रहा है वो यॉर्क डेकोर लिमिटेड शेयर की तरफ से मिले। दोस्तों अगर हम यॉर्क डेकोर लिमिटेड शेयर की बात करें तो शेयर्स ने one is to two ratio के साथ BONUS देने का अनाउंस किया है। मतलब अगर इस कंपनी का दो शेयर को बाय करेंगे तो एक शेयर आपको यहाँ पर BONUS में दी जाएगी और इसका रिकॉर्ड डेट आज यहाँ पर अनाउंसमेंट हो चुकी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो multibagger chemical stock announces record date for one is to two bonus ratio, मतलब इसका रिकॉर्ड डेट अनाउंस हुई है। अगर हम रिकॉर्ड डेट की बात करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हो तीस सितंबर को इसका रिकॉर्ड डेट रखा है। मतलब अगर आपको इस शेयर को, शेयर का BONUS शेयर चाहिए, मतलब यॉर्क डेकोर लिमिटेड की तरफ से BONUS चाहिए वन इस टू टू का, तो तीस सितंबर से दो दिन पहले आपको इस, इसका स्टॉक को बाई करना होगा, तभी आप इस, इस शेयर का BONUS के लिए एलिजिबल होंगे। फिलहाल अगर शेयर की बात करें तिरानबे रुपये में ये मार्केट में अभी ट्रेड कर रहे हैं और जैसे BONUS का अनाउंस हुआ रिकॉर्ड डेट आएगा तो स्टॉक में और तेज़ी मिल सकते हैं कल। अगला स्टॉक न्यूज़ यहाँ पर हमें मिल रहा है Fortis Healthcare शेयर की तरफ से। दोस्तों अगर हम Fortis Healthcare शेयर की बात करें, काफ़ी ख़राब न्यूज़ आज इस कंपनी की तरफ से निकाल कर आया है और जैसे आप देख सकते हो शेयर में आज लगभग लगभग पंद्रह परसेंट तक का बड़ा गिरावट का सामना करना पड़ा, क्योंकि जो रिजल्ट आया, जो न्यूज़ आया Fortis हेल्थ की तरफ से, बहुत ही ख़राब न्यूज़ है। दरअसल Fortis Healthcare कंपनी के ऊपर एक केस चल रहा था, जिस केस का एक सुनवाई हुई और सुनवाई जो है यहाँ पर इस कंपनी के अगेंस्ट चली गई और एक बड़ा केस का सुनवाई होनी हुई है आज। तो यहाँ पर आप देख सकते हो Fortis health care share thanks twenty percent at Supreme Court extended stay on I H H open offer, मतलब इसका जो केस चला था केस का एक्सटेंड किया गया है बहुत लॉन्ग टर्म के लिए, और ये I H H की तरफ से केस था, वो बहुत ही बड़ी केस है इसका। अगर हम Fortis Healthcare के ऊपर आई हुई इस केस की बात करते हैं दोस्तों, ये केस दो हज़ार अट्ठारह का था। दो हज़ार अट्ठारह की केस मतलब लगभग तीन साल से ये केस जूझ रहा है। एक्चुअली केस क्या था, दो हज़ार अट्ठारह में यहाँ पर I H H L जो एक कंपनी है, इस कंपनी ने Fortis Healthcare का थर्टी वन परसेंट स्टिक को बाई करना चाहता और बाई के लिए यहाँ पर आ, इंडियन गवर्नमेंट की तरफ से राय दी गया था। इंडियन गवर्नमेंट की तरफ से जब ये सेंड किया गया था इस शेयर Fortis हेल्थ केयर तरफ शेयर सेल हो गया था, लेकिन मलेशिया गवर्नमेंट ने इसे रिजेक्ट किया था। और जैसे रिजेक्ट करते हैं तो Fortis Healthcare का जो सारे शेयर यहाँ पर सेंड किए गए, सारे शेयर यहाँ पर फंड चुके हैं। मतलब यहाँ तो, तो सेंड हो गई है, पैसा यहाँ पर गया है, लेकिन अब जो है I H L जो बाई करना था वो यहाँ पर उनका पैसा नहीं है, क्योंकि यहाँ पर मलेशिया का गवर्नमेंट ने इसके ऊपर बैन लगा दिया था। तो यहाँ पर क्या हुआ, Fortis Healthcare का जितना सारे शेयर जो है थर्टी वन परसेंट तक का स्टिक यहाँ पर फंस गई और यहाँ पर जितना पैसा फंस गई वो अभी भी है। पिछले तीन साल से Fortis Healthcare का ये शेयर यहीं पर फंस रहा है, नहीं ये वापस ले पा रहे, नहीं यहाँ पर ये I H S को I H S को दे रहा है। तो देखिए ये बहुत बड़ा केस है, इसके लिए सुप्रीम कोर्ट की तरफ गया था Fortis हेल्थ ने, लेकिन वहाँ पर भी ये सुनवाई आज हुई है कि आपको और ज़्यादा इंतज़ार करना पड़ सकता है, क्योंकि जो मलेशिया गवर्नमेंट है, मलेशिया गवर्नमेंट ने इसके लिए अप्रूवल अभी भी नहीं दिया है। हो सकता है आपको जो शेयर हो वापस आपको दे दिए, लेकिन इसके लिए भी आपको और इंतज़ार करना पड़ेगा। और आपको ये भी बता दूँ, लगभग तीन साल से ज़्यादा हो गई है, मतलब 2018 का ये कहानी है जब ये सारे सेल को शेयर को यहाँ पर सेंड किया था मलेशिया की आई एच एच एल के ऊपर। तो देखिए बहुत ज़्यादा इफेक्ट यहाँ पर नहीं डालेगा लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर को, लेकिन अगर आप Fortis Healthcare में शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर हो तो मैं आपको यही सलाह दूंगा कि आप यहाँ पर पोजीशन को एग्जिट करके चल सकते हो। लेकिन अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो तो आप इसके साथ साथ अभी भी पोजीशन बना के चल सकते हो। अगला न्यूज़ मिल रहा है Hero motor corporation limited share की तरफ से। हीरो मोटर की तरफ से काफ़ी शानदार न्यूज़ आज निकल कर है। वैसे अगर शेयर की बात करें, आज के दिन शेयर में कोई इफेक्ट तो नहीं है। आप देख सकते हो सिर्फ रेट में क्लोजिंग दिए, थोड़ा सा रेट में क्लोजिंग दिए, लेकिन बहुत ही शानदार न्यूज़ कंपनी की तरफ से निकल कर आई है। अगर हम न्यूज़ की बात करते हो तो यहाँ पर आप देख सकते हो Hero motor corporation to hike motorcycle scooter price by rose thousand rupees, मतलब स्कूटर और इसका जो मोटरसाइकिल है सब में एक हज़ार का इसका प्राइस में हाइक हुई है, मतलब एक हज़ार का प्राइस में बढ़ चुकी है। अगर ये पहले इसका सेवेंटी थाउजेंड इसका प्राइस था तो अभी इसका प्राइस जो है सेवेंटी वन थाउजेंड करवाया गया है, मतलब एक थाउजेंड ज़्यादा हुई है। अगर आप बात करें मोटरसाइकिल की या स्कूटी की तो देखिए प्राइस हाइक होना कंपनी के लिए अच्छी बात होती है, लेकिन सेल में क्या होगा कोई पता नहीं, लेकिन ये कंपनी के लिए अच्छी बात है। कंपनी यहाँ पर उसका हाइक बढ़ा रहे है, उसका रेट को बढ़ा रहे है, तो रेट जब भी बढ़ता है स्टॉक में आपको ऑब्वियसली तेज़ी ही देखने को मिल जाएगा। तो देखिए ये हीरो मोटर्स की तरफ से एक शानदार न्यूज़ आप कह सकते हो। वैसे मार्केट किस प्रकार का बिहेव करता है ये तो मार्केट ही समझ में आएगा कल ही। वैसे एक शानदार होता है कभी भी अगर कोई भी स्टॉक्स ने, कोई भी कंपनी ने उसका रेट को, किसी भी रेट को हाइक करता है, मतलब रेट बढ़ाती है, तो देखते हैं कि कैसा होता है। लेकिन हीरो मोटर्स को कल फोकस में जरूर रखिएगा, हो सकता है कि अच्छे खासी मोमेंटम भी यहाँ पर मिले आपको। उसके बाद अगला स्टॉक न्यूज़ यहाँ पर हमें मिल रहा है ITC शेयर की तरफ से। दोस्तों अगर हम ITC शेयर की बात करें तो काफ़ी शानदार न्यूज़ ITC का शेयर के ऊपर आज निकल कर आ रहा है। वैसे अगर हम ITC शेयर की बात करें, पिछले पाँच साल का ये हाई में चल रहा है, मतलब पिछले पाँच साल में इतना तेज़ कभी देखने को नहीं मिला था जितना ऊपर ये स्टॉक अभी ट्रेड कर रहा है। फिलहाल अगर बात करें तीन सौ पैंतालीस रुपये के ऊपर ये ट्रेड कर रहा है और ब्रोकरेज की तरफ से यहाँ पर ITC को बाय का कॉल आ रहा है। और इसका तो यहाँ पर आप देख सकते हो ITC share climb to five years high, brokerage has buy tag see strong upside, मतलब यहाँ पर पाँच साल का हाई में ये ट्रेड कर रहे हैं और साथ में ब्रोकर्स ने यहाँ पर बाय का कॉल दे रहा है और स्ट्रॉन्ग अपसाइड भी यहाँ पर देखने को मिल रहा है हमें। दोस्तों ये कॉल जो है ये आपको सिटी की तरफ से आ रही है और सिटी यहाँ पर कह रहा है कि आप ITC शेयर को बाय करो, buy rating while increasing its टारगेट, और इसका टारगेट यहाँ पर चार सौ छब्बीस रखा है। जस्ट तो सिटी ने इसका टारगेट चार सौ छब्बीस रुपया रखा है। मतलब अभी भी अगर बात करें यह अभी से भी 57% अपसाइड का टारगेट है। तो देखिए ITC शेयर हम जानते हैं कि बहुत तेज़ भाग रहा है, बहुत ऊपर ट्रैवल करके आए हैं और यहाँ से और अपसाइड का मोमेंटम यहाँ पर आपको मिल सकता है, क्योंकि एक्सपर्ट की तरफ से ये निकाल कर आ रहा है। तो ये ITC के लिए बहुत ही शानदार बात है। और अगर आप एक नए इन्वेस्टर हो, ITC में नए इन्वेस्ट करना चाहते हो तो देखिए आप इन्वेस्ट कर सकते हो, लेकिन थोड़ा सा डीप मिले तभी इन्वेस्ट कीजिए। लेकिन अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो या आप पहले से यहाँ पर पोजीशन बना के रखा हो तो आप अपना पोजीशन को होल्ड करते हुए चल सकते हो और अपना लॉन्ग टर्म पोजीशन को भी यहाँ पर होल्ड करके चल सकते हो। उसके बाद अगला स्टॉक न्यूज़ यहाँ पर हमें मिल रहा है बम्बई सुपर हाइब्रिड सीड्स के ऊपर। बम्बई हाइब्रिड सुपर सीड्स की अगर बात करें तो इस शेयर की तरफ से काफ़ी शानदार न्यूज़ आज निकल कर है। इस कंपनी यहाँ पर Stock Split का अनाउंस किया है दोस्तों, Stock Split का अनाउंसमेंट हो चुकी है। इस company one is to ten ratio का था Stock Split होगा, मतलब एक शेयर का अगर बाई करोगे तो शेयर डिवाइडेड होकर दस शेयर्स में कन्वर्ट हो जाएंगे। फिलहाल अगर शेयर की बात करें आठ सौ पचास रुपया अस्सी पैसे में ये ट्रेड कर रहा है और आज जैसे ही Stock Split का न्यूज़ आया इस स्टॉक लगभग पाँच परसेंट तक का तेज़ी दे दिया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो multibagger stock of twenty twenty two announce stock split on details here, मतलब ये Stock Split का अनाउंस किया है और इसका रिकॉर्ड डेट भी यहाँ पर निकाल कर आ चुकी है। कंपनी ने छब्बीस सितंबर को इसके लिए रिकॉर्ड डेट रखा है, मतलब छब्बीस सितंबर को इसका Stock Split होने को आपको देखने को मिल सकते हैं। वैसे दोस्तों अगर शेयर की बात करें, शेयर आप परफॉर्मेंस देख सकते हो कैसे है, चेक कर सकते हो, लेकिन मेरे ख्याल से एक शानदार शेयर है। आप यहाँ पर लॉन्ग टर्म पोजीशन के लिए भी इन्वेस्ट कर सकते हो। जो बम्बई सुपर हाइब्रिड सीड्स, जो एक सीड्स का बिजनेस करते हैं इस कंपनी। उसके बाद अगला स्टॉक न्यूज़ यहाँ पर हमें मिल रहा है Infosys शेयर के ऊपर। दोस्तों Infosys यानी IT sector के ऊपर एक्सपर्ट की तरफ से बहुत ही शानदार बयान आज निकल कर है। उनको तरफ से कह रहा है कि क्या आप ये IT sector को बाय कर सकते हैं या आप थोड़ा देर इंतज़ार करें। तो इसके ऊपर बहुत बड़ी चर्चा की है। वैसे हम सिर्फ Infosys की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं अब TCS और Infosys दोनों की बात कर रहा हूँ। वैसे एक्सपर्ट भी दोनों की बात कर रहा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो एक्सपर्ट्स की तरफ से आ रहा है कि TCS Infosys share trade near one year low, should you buy the IT stocks now. मतलब यहाँ पर एक्सपर्ट को मानना है कि TCS और Infosys की अगर बात करें, आपको मालूम होगा कि ये एक साल का मतलब फिफ्टी टू वीक लो में अभी फ़िलहाल ट्रेड कर रहा है और वो कह रहा है कि क्या अभी यहाँ पर हमें बाय करने का अच्छी टाइम है या हम और इंतज़ार कर सकता है। तो देखिए उनकी तरफ से यहाँ पर मानना है कि Infosys and TCS stocks are the must buying levels right now. उनकी तरफ से एक्सपर्ट को कहना है कि Infosys और TCS दोनों IT stocks अभी फ़िलहाल सबसे बढ़िया पोजीशन में है बाय करने के लिए, क्योंकि वो दिख रहा है कि Infosys का अगर सबसे स्ट्रॉन्ग सपोर्ट नज़र आ रहा है वो तेरह सौ तीस नज़र आ रहा है, फिलहाल वहाँ तक नहीं पहुँचेगा उसको भी कहना है। और साथ में वो यहाँ पर कह रहे हैं कि मास्ट बाइंग लेवल इसलिए है क्योंकि अगर हम आईटी सेक्टर की बात करें, सब देखिए क्या क्या हो रहा है। पहले तो देखिए बहुत स्टॉक्स इन ओवरसोल्ड जोन, मतलब ओवरसोल्ड से भी नीचे चल चुके हैं। उसके बाद dollar index has on against the surge, dollar index नीचे है। उसके बाद देखिए US Fed in interest rate hike, मतलब ये सब जो है यूएस, आपको मालूम होगा कि आईटी सेक्टर से सब यूएस का रिलेटेड है और यूएस में फेड एफईडी हाइक है। तो इसकी ये होता है आईटी सेक्टर में इन्वेस्ट करने के लिए सबसे बढ़िया मौका। वो ये कह रहा है कि अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो तभी आप यहाँ पर आईटी में इन्वेस्ट कीजिएगा और एक आपको यहाँ पर जो है अपनी छः महीने या चार पाँच महीने में आपको डबल इनकम यहाँ पर हो सकती है, एक्सपर्ट की तरफ से मानना है। लेकिन वो ये भी कह रहा है कि देखिए I would suggest investor to buy TCS at the current level maintaining stop loss two seven five zero. वो यहाँ पर कह रहे हैं आप Infosys मत कीजिए, आप यहाँ पर TCS को ज़्यादा से ज़्यादा खरीदीजिए। फिलहाल Infosys के ऊपर कह रहे हैं मत खरीदीजिए, वो कह रहा है कि Infosys से ज़्यादा अच्छा होगा कि अगर आपने TCS पे इन्वेस्ट करें। और इसका जो आप कह रहे हैं कि स्टॉप लॉस हो रखा है कि सत्ताईस सौ पचास का लेवल पे आप स्टॉप लॉस रखिए, ये आपके लिए बेस्ट पोजीशन होने वाला है। और रिसर्च जो यहाँ पर आईएफएल की तरफ से भी निकल कर है, वो भी कह रहा है कि आप TCS और Infosys को बाई करो, ये आपके लिए सबसे बढ़िया और सबसे अच्छी टाइम है आईटी में इन्वेस्ट करने। फिलहाल आईटी अगर बात करें Infosys और TCS में इन्वेस्ट करने का, तो देखिए एक्सपर्ट की तरफ से तो मानना है, लेकिन आप यहाँ पर खुद एनालाइज कर लीजिएगा। अगर आपको भी लगता है तो यहाँ पर आप इन्वेस्ट कर सकते हो। फिलहाल मैं आपको ये कहना चाहूँगा कि अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो तो ज़रूर आप आईटी में जा सकते हो, अभी आपके लिए सबसे अच्छा मौका है। उसके बाद अगला स्टॉक न्यूज़ यहाँ पर हमें मिल रहा है शिल्पा मेडिकेयर लिमिटेड शेयर की तरफ से। तो शिल्पा मेडिकेयर शेयर जो एक फार्मा सेक्टर का स्टॉक है और इस फार्मा सेक्टर का स्टॉक में आज क्या क्या है, यहाँ पर गवर्नमेंट की तरफ से एक सर्टिफिकेट मिल चुकी है। तो देखिए क्या सर्टिफिकेट मिला है, यहाँ पर आप देख सकते हो Shilpa Medicare gets US FDA clearance for analytic service division, मतलब यूएस एफडीए की तरफ से यहाँ पर क्लियरेंस सर्टिफिकेट इस कंपनी को आज मिल चुके हैं, जो आप कह सकते हो फार्मा सेक्टर का स्टॉक है। और आपको मालूम होगा कि फार्मा सेक्टर का स्टॉक एक अप्रूवल, एक दवाइयाँ का एक मेडिसिन के ऊपर अगर कोई केस लग जाता है, बैन लग जाता है, वह हट जाता है, तो बहुत ही अच्छी जिंदा कह सकते हो न्यूज़ होता है। और उसकी तरफ से अगर कोई सर्टिफिकेट इस कंपनी को मिल रहा है और ये आप फार्मा सेक्टर का स्टॉक हो तो भी एक कंपनी के लिए बहुत ही शानदार न्यूज़ है। तो इसलिए मैं आपको कहना चाहूँगा कि देखिए शिल्पा मेडिकेयर पे अगर अपने पोजीशन बना के रखिए तो पोजीशन को होल्ड करके चल सकते हो, आपके लिए आगे अच्छी अच्छी रिटर्न आपको मिल सकते हैं। लेकिन अगर नए लोग भी यहाँ पर इन्वेस्ट करना चाहते हो तो फिर भी आप इन्वेस्ट कर सकते हो, क्योंकि कंपनी एक स्टेप आगे चल गई। अब एक सर्टिफिकेट इनको मिल चुका है, मतलब एक स्टेप आगे चल रहा है कंपनी, तो ये अच्छी न्यूज़ है कंपनी के लिए।